Hello everyone, welcome to AheadandInformed. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं अपना एक्सपीरियंस jkbankpo के इंटरव्यू और IBPSRRB PO के इंटरव्यू के बारे में। ये दोनों इंटरव्यू मेरे ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी को थे। इन दोनों में बस ये डिफरेंस था कि jkbankpo के इंटरव्यू में तीन पैनलिस्ट थे जो इंटरव्यू ले रहे थे और IBPSRRBPO के इंटरव्यू में पांच पैनलिस्ट थे जो इंटरव्यू ले रहे थे। इन दोनों में जो पूछे वाले, पूछे जाने वाले क्वेश्चंस थे वो मैंने आगे आप लोगों के साथ शेयर किए हैं और ये क्वेश्चंस आपको आपके आने वाले इंटरव्यू यानी कि आईबीपीएस हो गया या आरआरबी है, जेके बैंक के इंटरव्यू अभी चल रहे हैं और एसबीआई PO के इंटरव्यू में भी आपको हेल्प करेंगे। तो चलिए क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला जो एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो हर इंटरव्यू में पूछा जाने वाला है कैंडिडेट से, वो है अपने आप को इंट्रोड्यूस करना। आप जब अपने आप को इंट्रोड्यूस करें तो इन इन बातों को आप उसमें शामिल कर सकते हैं, जैसे कि आप अपना नाम, native place, educational qualifications, family members के बारे में, वर्क एक्सपीरियंस और हॉबीज़ के बारे में आप अपने इंट्रोडक्शन में पैनलिस्ट को बता सकते हैं। और इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जो वही आप बातें उनको बताते हैं उनसे एक नया एक फॉलोअप क्वेश्चन ज़रूर बनता है जो आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, नेम से आपके नाम का मतलब, आप अपने नेटिव प्लेस के बारे में कोई ख़ास बात उनको बता सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड आपको क्वेश्चन आ सकता है और फैमिली मेम्बर्स, वर्क एक्सपीरियंस से आपको क्वेश्चन डेफिनेटली बनता है और हॉबीज़ से भी। फॉर एग्जांपल, मान लीजिए आपकी हॉबी है म्यूज़िक और डांस, तो आपको डांस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं या म्यूज़िक से रिलेटेड सिंगर्स या कोई प्राइज़ मिला हो किसी बड़े सिंगर्स को तो उसके बारे में भी पूछ सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं आगे और कौन सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जो मेरे से मेरे इंटरव्यू में एक क्वेश्चन पूछा गया जो काफ़ी नए टाइप का क्वेश्चन था, वो था कि बताइए आरबीआई और गवर्नमेंट में कॉन्फ्लिक्ट क्यों होता है। तो इसके आप इन पॉसिबल आंसर्स में से कोई भी एक आंसर्स आप चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है, पहले पॉइंट में मेंशन किया है कि government wants the RBI to allow ailing state owned banks to resume lending to small businesses. यानी कि गवर्नमेंट चाहता है कि आरबीआई जो छोटे बैंक हैं जो अभी बर्डन में चल रहे हैं, जिन पे एनपीए है, चाहता है कि उन पे कोई रिस्ट्रिक्शन ना लगाए ताकि वो स्मॉल बिजनेसेस को लोन प्रोवाइड करते रहें। और सेकंड जो इसमें पॉइंट है, it also wants the regulator to lower interest rates to inject much needed liquidity into the economy. वो चाहता है कि आरबीआई जो है वो अपने इंटरेस्ट रेट्स को कम करे ताकि लिक्विडिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो। और थर्ड इसमें पॉइंट है, government attempts at raiding the RBI reserves, यानी कि कभी-कभी गवर्नमेंट आरबीआई रिजर्व्स जो इसको एलोकेटेड हैं कभी-कभी उससे ज़्यादा यूज़ कर लेता है, तो वो एक मेजर कॉन्फ्लिक्ट का इशू हो सकता है गवर्नमेंट और आरबीआई के बीच में। और चौथा जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे लगता है वो है interference in RBI decision making, यानी कि जो आरबीआई अगर कोई डिसीजन लेता है तो उसमें अगर गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है तो वो बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट का एक कारण हो सकता है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
अगला जो काफ़ी आसान क्वेश्चन जो मुझसे पूछा गया था वो है कि what is targeted inflation. Targeted inflation मतलब कि कितना इन्फ्लेशन है जो टारगेट करती है गवर्नमेंट की इतने से इतने के बीच में रहना चाहिए इन्फ्लेशन। तो वो है दो से छः परसेंट के बीच में आपका इन्फ्लेशन रहना चाहिए। इन्फ्लेशन क्या होता है? महंगाई। और चौथा क्वेश्चन, क्योंकि मैंने आरआरबी का इंटरव्यू दिया तो उन्होंने पूछा कि आरआरबी बैंक्स क्यों इंट्रोड्यूस किए गए थे। तो RBI banks for financial inclusion introduce किए गए थे ताकि दूर दराज के इलाकों में भी आप बैंकों की सेवा पहुंचा सकें। तो चलिए पांचवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन जो रूरल एरिया से रिलेटेड था कि रूरल एरिया डेवलपमेंट के लिए कौन-कौन सी स्कीम्स हैं जो गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है। तो उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत पुरानी स्कीम है मनरेगा, जिसको फुल फॉर्म है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. ये 2005 में आया था ये एक्ट। अगली स्कीम है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। याद रखिए यहाँ पे ग्रामीण इसलिए लिखा है क्योंकि ये सेम स्कीम एक अर्बन के लिए भी चलती है। तो और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ये जो तीन स्कीम्स हैं ये आप याद कर सकते हैं अगर आपसे कोई पूछे कि रूरल एरिया डेवलपमेंट के लिए कौन-कौन सी स्कीम्स गवर्नमेंट ने चलाई हुई हैं। तो छठा क्वेश्चन है कि amount of loan given under priority sector lending by RRB banks, कि जो आरआरबी बैंक्स होते हैं वो अपने प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में कितना लोन देते हैं, तो वो है 75% ऑफ एनडीटीएल। याद रखिए जो नॉन आरआरबी बैंक्स हैं वो 40% ऑफ एनडीटीएल अपना क्या करते हैं, लोन है जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग्स को देते हैं। और यहाँ पे जैसे एनडीटीएल लिखा है net demand and time liability, तो net demand and time liability क्या होता है, जो आपके करंट अकाउंट्स और सेविंग अकाउंट्स का जो सम होता है अमाउंट का, जो भी डिपॉजिट्स होते हैं उनको हम लोग एनडीटीएल कहते हैं। जो सातवां पूछे वाला जो वाला क्वेश्चन था पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी, तो पिलर ऑफ डेमोक्रेसी में चार पिलर होते हैं डेमोक्रेसी की, जैसे कि यहाँ पे लिखे हुए हैं the legislature, executive, judiciary and the media. और एक नेक्स्ट क्वेश्चन है फर्स्ट सिटीजन ऑफ कंट्री कौन है, फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया है हमारे प्रेसिडेंट, तो प्रेसिडेंट को हमें फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है explain Kisan credit card scheme, कि किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम क्या है। तो किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के तहत जो किसान है वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से वो लोन ले सकता है बैंक से उस किसान क्रेडिट कार्ड के थ्रू, और वो उस लोन को किसी भी चीज़ के लिए, यानी कि या तो फार्मिंग के लिए यूज़ कर सकता है या नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ के लिए भी वो यूज़ कर सकता है। तो ये होता है किसान क्रेडिट कार्ड। और यहाँ पे कैटेगरीज इन मुद्रा योजना, मुद्रा योजना में तीन कैटेगरीज होती हैं, शिशु, किशोर, तरुण। शिशु होती है जब आपको पचास हज़ार तक का लोन लेना हो, किशोर होती है पचास हज़ार से पाँच लाख तक के लोन लेने के लिए, और तरुण होती है पाँच लाख से दस लाख तक का लोन लेने के लिए तरुण। आगे बढ़ते हैं, जो काफ़ी एक टेक्निकल क्वेश्चन है कि आरबीआई इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई को कंट्रोल कैसे करता है। तो यहाँ पे आपको दो पॉइंट्स दिए हुए हैं कि RBI uses monetary policies and changing interest rate. तो जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है जो हर दो महीने बाद आरबीआई इंट्रोड्यूस करती है, उसकी मदद से आरबीआई क्या करती है, महंगाई को कंट्रोल करती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, higher interest rate reduces demand in the economy leading to lower inflation.
देखिए, अगर इंटरेस्ट रेट्स हाई होंगे तो उससे इकोनॉमी में क्या होता है, डिमांड कम हो जाती है, जिसके कारण इन्फ्लेशन भी कम यानी महंगाई भी कम होती है। फॉर एग्जांपल, आपको एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए आरबीआई ने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए, इंटरेस्ट रेट मान लीजिए कार लोन पे इंटरेस्ट बढ़ गया है। कार लोन पे इंटरेस्ट बढ़ने से कारण क्या होगा कि लोग कार कम ले पाएंगे, जिसके कारण क्या होगा, डिमांड कम हो जाएगी। डिमांड कम हो जाएगी तो कंपनियां अपने आप रेट कम कर, कर, करना पड़ेगा उन्हें, और जिसके कारण इन्फ्लेशन यानी महंगाई कम हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जीडीपी क्या होता है। जीडीपी का फुल फॉर्म है gross domestic product. Gross domestic product is the final value of a goods and produce produce within in a country. तो जब आप जैसे हम लोग जीडीपी आता है, साल का जीडीपी आता है, क्वार्टरली भी आता है, तो क्या होता है कि विद इन अ टाइम बाउंड, मान लीजिए एक साल के अंदर एक कंट्री के अंदर कितने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होते हैं, उसको हम लोग जीडीपी कहते हैं। आगे यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं जो मेरे साथी कैंडिडेट से भी पूछे गए, ये भी मैंने यहाँ पे मेंशन किए हैं ताकि आप इन सबको भी पढ़ कर जाएं और आपका इंटरव्यू ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर हो। जिसमें कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे कि पहला यहाँ पे लिखा है रोल ऑफ आरबीआई, आरबीआई के क्या रोल होते हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। फार्म लॉज अभी काफ़ी करंट में चल रहे हैं, हॉट टॉपिक है, तो इसलिए फार्म लॉज, तीनों फार्म लॉज को अच्छे से पढ़िएगा। बजट, बजट के बारे में अच्छे से मेन मेन पॉइंट्स पढ़ लीजिएगा। जनधन योजना क्या होती है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया। एक क्वेश्चन है कि जैसे कि पेट्रोल और डीजल के दाम अभी बढ़े हुए हैं, तो ये क्वेश्चन ज़रूर बनता है कि इस petrol and diesel part of GST, इसका आंसर है नो। और साथ में लास्ट में इसका फॉलो अप क्वेश्चन बनता है कि जीएसटी में कितने स्लैब्स होते हैं, तो जीएसटी में चार स्लैब्स होते हैं, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट एंड ट्वेंटी एट परसेंट। तो ये जो क्वेश्चंस हैं, ये जो आ, मेरे jkbankpo और RRB PO के इंटरव्यूज़ के एक्सपीरियंस से मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। यदि आप लोगों को कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी इसमें ऐड करने हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। यदि आप आपको ये वीडियो कुछ हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.